आप सभी को नमस्कार अभी स्टेडी आईक्यू में आप सभी का स्वागत है तो अज हम बात करेंगे सीबेसी एक्जाम 2020 की जो नॉर्मलाइजिसन किस तरह होगा एक्जाम में उसकी बारे में हम बात करेंगे तो देखिए फ्रेंड सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्रा जैसे 28, 29 और 30 और 31 ठीक है इन दिने एक्जाम चली है मालो इसमें इस दिन का एक्जाम का जो तीनों शिप्ट है दो शिप्ट हुई है उनका जो टोपर होगा उसके नमबर देखिजाएंगे 29 वाला उसके टोपर नमबर देखिजाएंगे और इजह जो 30 का जो होगा उसके टोपर के नमबर देखिजाएंगे और इन टोपरों के नमबर देखने के बाद आप में इन टोपरों में से जो जिसके ज़्यादा नमबर होंगे उसके इसाब से ही औरों के नमबरों को इंक्रीज किया जाएगा नॉर्मलाइजेशन में आप सभी को पता होगा है कि नमबर degrees होने के chances कम से कम रहते हैं degrees के chance कम से कम रहते हैं उनके जो formula यूज करेंगे उसके ओपर depend करता है कि cbc कौन सा formula यूज करती है normalization के लिए तो friend आप सभी लोगों के एदी मालो आप जैसे 115 है किसी category में आपको लग रहा है कि इसमें लग बग आपका होगा या नहीं होगा 120 से उपर जाएगी तो यहां आपको थोड़ा chances है कि 115 आपके जैसे यह number है मालो आपकी shift hard थी तो यह यहां आपके मालो 5 से 6 number increase हो जाते हैं और जो भी कोई question में objection हो आपको नहीं पता हो और वो increase हो जाते हैं तो आपके typing के जो chances हैं वो पूरे-पूरे बनते हैं तो friend एदि आप लग बग जैसे लग रहा है आपकी कटोब है कि आपको जैसे इससे ज़्यादा जाएगी यहां 100 mostly आपने देखा होगा कि 100 से 120 के अंदर बहुत लोगों के नंबर है तो इन लोगों को लग रहा होगा कि मेरा आएगा ने आएगा क्योंकि maximum जो भीड़े यह ही है इसके बाद जो है नंबर है वो कुछ लोगों के ही है अच्छे अच्छे नंबर है तो यह जो mostly भीड़े 100 से 120 के बीच में है तो फ्रेंड यह आपको लग रहा है कि आपका chances है और 100 से 120 के नंबर आपको लग रहा है हम typing कर लें और यह आप किसी और exam के त्यारी कर रहे है मालो उसमें typing आपकी आएगी तो best है कि आप अभी उसकी typing के त्यारी कर लीजेगा ठीक है और देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि आप depend करेगा कि कौन सी shift hard थी 29 थी या 30 थी या 31 थी या 28 का जो था अब वो shift कौन सी depend करेगी कौन सी hard थी mostly जो मैंने देखा है लग बग 29 की जो first shift थी उसको सब लग बग hard बता रहे है आप लोगों को क्या लगता है comment box में हमें जरूर बताएं और इसी तरह आप हमारे channel बने वरे हैं thank you